Cyclone biparjoy को लेकर अब स्थिति स्पष्ट हो चुकी है कि ये cyclone गुजरात के तटीय इलाकों से गुजरेगा। उस वक्त उसकी रफ्तार 135 किलोमीटर प्रति घंटे की होगी। वो कई इलाकों में तबाही मचा सकता है। फिलहाल आपको हम विंडी की एक इमेज दिखा रहे हैं कि कैसे ये मूव हो रहा है। देखिए आप 13 और 14 तारीख का मूवमेंट भी देख लीजिए। ये जैसे जैसे ये पास में जाता हुआ cyclone आपको गुजरात के तटीय इलाकों में दिख रहा है। ये दरअसल अभी बारह तारीख है, तेरह तारीख यानी कल किस तरीके से यहाँ पर मूवमेंट होगा वो भी देख लीजिए। और चौदह और पंद्रह पर नजर लगाइएगा, ये मूवमेंट है वो गुजरात के तटीय इलाकों को छूता हुआ और खासतौर पर पंद्रह तारीख को गुजरात के तटीय इलाकों को दिखता है, यहाँ पर दिख रहा है। और इसकी ये आपको मैं बता दूं, ये जो चीज़ है आपको जो रेड लाइन के साथ बीच में दिख रहा है, ये दरअसल इसकी आई है, ये इसकी आई है जो उसकी मूवमेंट फिक्स करते हैं। और वो अभी गुजरात के तटीय इलाकों में खासतौर पे इन कर्व पे और जा, पहले ये जा रहा था मस्कत की ओर, फिर जा रहा था वो कराची की ओर, अब ये ड्रिफ्ट करता हुआ कराची की ओर, यानी अब ये इस तरीके से मूव होता हुआ दिख रहा है। और अब देखिए आप चौदह तारीख और पंद्रह तारीख में के मूवमेंट में भी देख लीजिए कि पास में जाता हुआ दिख रहा है और गुजरात के तटीय इलाकों में ये देखिए, ये अब गुजरात के तटीय इलाकों को छू चुका है। और ये चौदह तारीख की तस्वीर और ये पंद्रह तारीख को पूरी तरीके से देखिए गुजरात के तटीय इलाकों से गुजरता हुआ तस्वीर यहां पर दिख रही। देखिए ये आपको पंद्रह तारीख को शाम का वक्त है जहां पर गुजरात के तटीय इलाकों को छूती हुई ये, और ये सोलह तारीख सुबह की तस्वीर वहां पर ये कच्छ के इलाकों में यहां पर देख रहे हो जहां पर अत्यधिक बारिश का पूर्वानुमान बताया गया है। इसके साथ साथ मैं imd का भी मॉडल दिखा देता हूं जिससे आपको क्लैरिटी और आएगी कि imd किस तरीके से इस पे देख रहा है। देखिए ये अभी ये बता रहा है येलो मैसेज किया गया है, 400 किलोमीटर पोरबंदर से अभी दूर है। और यहाँ पर देख लीजिए गस्टिंग स्पीड यहाँ पर इंपॉर्टेंट होगी। जो आप 12 तारीख का आज का आप आकलन देख लीजिए, यहाँ पर 160 से लेके 170 गस्टिंग स्पीड और 150 तक, लेकिन अभी वो समुंदर में है। आप नजर लगाइएगा यहाँ पर 15-16, ये 15-16 पर आप नजर लगाइए, ये यहाँ पर ये 14 से लेके 14 से लेके 16 तक जहां पर जो 135 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार और वेरी सीवियर cyclonic storm बनता हुआ ये दिख रहा है। ये इनकी और किन किन इलाकों में भारी बारिश वो आपको मैप के जरिए कुछ दिखा देते हैं कि imd ने फोरकास्ट क्या किया है। ये अगर आप देखिए ये imd का फोरकास्ट है जो अभी का प्रेजेंट स्टेटस 12 तारीख का सुबह का दिखा रहा है। अब हम और आगे की स्लाइड आपको दिखा रहे हैं जिससे क्लैरिटी होगी। ये देखिए उसका फोरकास्ट ट्रैक है जो गुजरात के मांडवी और जखौ के आसपास से हुआ होता हुआ गुजरता दिख रहा है। ये यानी यहाँ इन इलाकों में काफी तबाही मचा सकता है। ये, ये ट्रैक को देखते हुए अब किन किन जिलों में क्या स्थिति होगी, क्या, क्या स्थिति है ये आपको दिखा देते हैं। ये दरअसल बारिश होगी, चौदह तारीख की बात की जा रही है। जो येलो पैच आपको दिख रहा है वहां पर यहाँ पर बारिश होने का अनुमान है। Heavy to very heavy rain यहां पर दिखाया जा रहा है कच्छ और सौराष्ट्र के कुछ जिले, देवभूमि द्वारका, जामनगर, मोरबी, राजकोट और जूनागढ़ और पोरबंदर में यहां पर चौदह तारीख का। अब पंद्रह तारीख को दिखा लीजिए, यहां पर रेड alert दिए दिया है, ये सबसे खतरनाक है। यहां पर 25 इंच जितनी बारिश का अनुमान इन जगहों पर दिखाया जाएगा। उसके अलावा रेड प्लेसेस हैं और लाइट येलो में भी यहाँ तक, यानी गुजरात का आप उत्तर गुजरात, सौराष्ट्र और कच्छ का इलाका, वहां पर आपको ज्यादा बारिश देखने को मिल रही है। अब वाइंड स्पीड भी देख लीजिए, विंड स्पीड होगी वो किस तरीके से होगी, ये 55 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार यहाँ पर 55 से 60 किलोमीटर प्रति, ये 14 तारीख की बात कर रहा हूं मैं, ये 14 तारीख की, और ये दो जगहों पर। 15 तारीख को क्या होगा, जो सबसे घातक होगा वो 15 तारीख की बताया जा रहा है। इन इलाकों में ये 135 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार, यहां पर 135 किलोमीटर यहां पर गस्टिंग स्पीड होगी, ये देख लीजिए इन जगहों पर। ये जो बता रेड लाइन है 125 से 135 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार इन इलाकों में, यानी काफी तबाही मचा सकता है एक जगह ये cyclone. और उसके साथ साथ एनडीआरएफ की, एसडीआरएफ की टीमों को कहां तैनात किया गया है वो आपको मैं इमेज बता देता हूं। ये जो ब्लू पैच आपको दिख रहा है, जरा जूम इन करके दिखाऊंगा, जो ब्लू पैच दिख रहा है इन जगहों पर एसडीआरएफ की टीमों को तैनात किया गया है। और जहां पर जो आपको ब्राउन पैच दिख रहा है यहां पर एसडीआरएफ की टीम है, यहां पर देख लीजिए ये अभी एसडीआरएफ की टीम है, यहाँ पर एनडीआरएफ की टीम है, और ये जो हेडक्वार्टर है वहाँ एसडीआरएफ और एनडीआरएफ दोनों है। यहाँ पर भी आप देख लीजिए ये दोनों, तो यहाँ से ये मूवमेंट होगी और ये मूवमेंट होगी। यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि 14 टीमें अभी यहाँ पर तैनात की गई है और ये सबसे ज्यादा जो घातक के तौर पे इसको देखा जा रहा है 135 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जब ये हवाएं चलेगी तो इन इलाकों में खासतौर पर बड़ा नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये जो तस्वीरें हैं वो बेहद खतरनाक है। सरकार की ओर से मंत्रियों को डिप्लॉय किया गया है। कच्छ में ऋषिकेश पटेल हैं और देवभूमि द्वारका में खुद गृह राज्य मंत्री हर्ष संघवी वहां पर बैठे हैं। बाकी जिलों में भी अलग अलग मंत्रियों को भेजा है और कम से कम हताहत हो, ये सरकार की सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। लगातार इनपुट्स खुद मुख्यमंत्री हैं वो ले रहे हैं कमांड कंट्रोल रूम से, और यहां से प्रशासनिक अमले को यह यहीं से आदेश दिए जा रहे हैं कि जो cyclone ताउते में जिस तरीके से दिखाया था जीरो कैजुअलिटी, उस अप्रोच के साथ इस cyclone biparjoy में भी आगे बढ़ाया जाए और कम से कम हताहत हो, नुकसान कम हो, इसको लेकर अभी सरकार आगे बढ़ रही है। लेकिन 135 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जब हवाएं चलती है तो नुकसान काफ़ी मचा सकती है।